हलो रिवान, वेलकम टू फार्मारोक्स यूटूब चैनल, फार्मारोक्स के यूटूब वेच्चू के स्टेनल में आपका स्वागत है आज के वीडियो लेक्चर में हम डेटेल में स्टडी करेंगे क्लोटराइमाजॉल मेडिसिन के बारे में तो हम सीखेंगे उसके बेजिक यूश के बारे में और करेंगे उसके डेटेल फार्माकोलोजिकल स्टडी ये लेक्चर में और सीखेंगे उसके यूश वगरा क्या होते हैं किस तरह से ये अपना काम करती है और उसके साइड इफेक, कॉन्टरा इंडिकेशन्स वगरा को जान यह लेक्चर के अंदर डीटेल में तो अगर आपके पास Android फोन है तो डाउनलोड करें फार्मा रोक्स का Android एप्लिकेशन Google Play Store पर से और अगर आपके पास iPhone है तो App Store पर इसको डाउनलोड कर सकते है लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स के अंदर मिल जाएगी तो सबसे पहले समझते है Clotrimazole Medicines के बारे में उसका जो basic concept वो सबसे पहले clear करते है कि Clotrimazole यह कौन से टाइप का Medication है तो Clotrimazole को हम Antifungal Medication कहते हैं यह खास याद रखे It is a Antifungal Medication मतलब कि जो अलग-अलग Fungal Infections होते हैं उसको treat करने के लिए यह Medication जो है यह यूस किया जाए तो बाजो में जो उसका container है कि Clotrimazole का जो powder है उसका यह आप देखो तो Antifungal Antibacterial जो उसकी लिखी हुई है तो primary Antifungal Medication है and Antifungal Antibiotic drug जो है उसको कहा जाता है and it is used to treat the yeast infections yeast के जिसको हम Fungal कहते हैं तो इसको treat करने के लिए यह Medication जो है वो सबसे ज़्यादा use किया जाती है तो जो yeast के करन होने वाले जो अलग-अलग जो Fungal Infection है उसको treat करने के लिए Clotrimazole जो है वो use किया जाता है तो वो Azole derivative कहा जाता है and effectiveness उसके रहती है topically तो इसलिए देखो बाजू के जो diagram में आप देख रहे हैं कि Clotrimazole का absorbant dusting powder available है कि जो person directly जहाँ पे Fungal Infection होता है वहाँ पे directly topically यह powder को जो है वो लगाता है कि जैसे कोई normal आप कोई cosmetic powder लगाते है apply करते है same like that यह dusting powder भी आपके जो skin के outer layers के उपर आप लगाते है कि जिसको कहा जाता है topical preparation और यह Azole derivative class का antifungal antibiotic medication है तो imidazole ring containing medicine उसको कहा जाता है कि जिसके अंदर जो ring structure जो होता है chemically that is a imidazole and it is used to treat the skin infections caused by a fungus yeast and candida albicans कि जो popular दो फूग कि एक है candida albicans के वो भी बहुत सारे fungal infection के लिए responsible है उसी तरह से यह yeast तो yeast और candida albicans दोनों से होने वाले बहुत सारे skin infections को treat करने के लिए यह clotrimazole जो है वो use किया जाता है तो यह था उसका basic introduction कि antifungal antibiotic है उसके अंदर azole derivative कहा जाता है imidazole ring उसके structure के अंदर present होती है और जो specially yeast होते है और candida albicans जैसे जो fungal होते है उसके करण होने वाले skin infection को treat करने के लिए clotrimazole यूज किया जाता है तो उसके अलग-अलग doses form यहाँ पर हम समझते हैं तो उसका यह dusting powder available होता है तो यह आप close-sip करके जो देख रहे है formulation close-sip की जो antifungal antibacterial है और उसके जो main manufacture है वो है cipla तो यह था उसका first doses form की जो है powder उसे दरह से candida करके भी उसका dusting powder market के अंदर available है कि जो fungal infection prickly hit वगेरा साथ उसाथ जो itching होते है skin infections वगेरा को treat करने के लिए use किया जाता है यहाँ पर भी दिखो उसके उपर लिखा है कि antifungal dusting powder के जिसका नाम दिया हुआ है candida तो यह हो गए उसके दो powder doses form उसके लावा उसकी vaginal suppositories भी available है कि जो vaginal drug delivery system जो होती है कि जो vaginal tablets होती है vaginal suppositories होती है vaginal cream उसी तरह से यह जो है उसके अलग अलग यह आप देख सकते है कि जो clotrimazole के clindamycin के साथ combination में उसका यह doses form available है कि जिसको हम कहते है vaginal suppositories उसी तरह से उसके vaginal tablets जो है वो यहाँ पर आप देख सकते है कि जो vaginal tablets है 100 mg की strength के अंदर और उसमें भी लिखाए कि antifungal and antitrichomonal उसकी activity रहती है और यह भी closip उसका नाम है कि जो sipla उसको design करती है जिसके करन्द उसका brand name सेम है फिर जो clotrimazole का एक और popular doses form है वो है उसके ट्रॉचे मतलब कि जो logenges वगेरा आती है तो यह जो logenges जो होती है कि जो tablets जो है वो directly आपको oral cavity के में रखके उसको चबा नहीं होता है उसको swallow नहीं करनी होते है तो इस type के यह logenges टाइप के भी doses form available होते है clotrimazole के and यह वाला एक और popular कि clotrimazole की यह cream की जो 1% cream रहती है और यह भी close sip मतलब कि इसको भी supply ही manufacture करदा है तो clotrimazole आप देख सकते हैं कि अलग-अलग doses form के अंदर यहाँ पे available है कि एक उसका यह powder doses form available है तो यह दो powders आप देख सकते हैं फिर suppositories उसकी available है उसके बाद vaginal tablets available होती है उसके trotches मतलब कि logenges available है and यह cream तो usually जो है उसकी जो action है वो हम कहते हैं कि topical action तो vaginal tablets जो है वो vaginal mucos होता है उसके उपर अपनी जो है वो local action देता है डाइकरेक ले टॉपिकल action देता है उसी तरह से जो vaginal suppositories है उसके अंदर भी directly उसकी जो effect होती है vaginal के जो mucos होती है उसके उपर रहती है तो वो भी topical effect होई उसी तरह से यह जो logins जिसे उसको जस्ट आप आपके oral cavity के अंदर चबाने का काम करते हैं वो tablet को swallow नहीं करनी होती जिसके करन यह भी topically ही काम करेगा कि जो आपका oral cavity का जो mucos है उसको directly असर्द करेगा topically तो यह tablet के अंदर खास यह दियान रखना है कि जब आप logins वगरा यूस करते हैं क्लोट्राइमाजॉल के कि जो 10 mg की यह logins आती है तो उसको directly सिर्फ चबाना ही होता है कि जैसे कोई आप toffee वगरा खाते है तो टॉफिया लोली टॉप को जिस तरह से आप आपकी oral cavity में ही चबाते है उसी तरह से यह tablets को चबानी होते हैं कि जिसको का जाता है क्लोट्राइमाजॉल के ट्रॉचे या फिर उसके logins और यह जो क्रीम है वो directly जो affected area के उपर लगाना होता है कि जिसकी action होती है fungicidal action तो क्लोट्राइमाजॉल के जो हम basic use सबसे पहले समझ लेते कि कौन से अलग-अलग disease and disorders को treat करने के लिए क्लोट्राइमाजॉल use किया जाते तो सबसे पहले जो उसका popular use है वो है vaginal yeast infection के लिए तो यहाँ पे देखो कि vaginal जो thrust होते है candidiasis जो होता है कि जो candida albicans के करन होने वाला जो vaginal infection है उसको treat करने के लिए यह क्लोट्राइमाजॉल जो है वो first choice बनता है काफ़े effective medication सबस्वित होती है तो यह उसका first most important use vaginal thrust as well as candidiasis के अंदर कि जिसको हम कहते है vaginal yeast infection उसके बाद आप second देखो तो कि जो oral thrust जो develop होते है कि यह जो oral thrust कहते हैं तो oral thrust की जो treatments वागेरा के अंदर यह use होता है कि जो हमने logins की जो बात की तो जब यह ऐसे oral thrust oral cavity के अंदर develop होते है तो उसको treat करने के लिए भी क्लोट्राइमाजॉल के जो logins जी से achievable tablets वागेरा है वो use किया जाते है फिर दिसरी बात आती है कि जो diaper rassist कि छोटे बच्चों के अंदर जो diaper के करन जो यह rassist वागेरा जो develop हो जाते है तो यह जो diaper rassist को भी treat करने के लिए उसका जो powder वागेरा होता है creams वागेरा होती है वो use किया जाते है फिर आप देखे तो Pitteriasis Versi Color कि ये वाला डायग्राम के अंदर जो आप condition देख रहे है तो जिसको कहा जता है Pitteriasis Versi Color कि इस टाइप के जो पैचीस जो है वो आपके skin के उपर डेखने को मिलते कि जो इस टाइप का जो skin disease होता है उसको treat करने के लिए ये Clotrimazole जो है वो topically वहापे उसके creams वगेरा जो है वो लगाए जाते एवन आप वहापे powder भी use कर सकते है फिर ये जो ring warm वगेरा develop होते है कि इस टाइप का जो हम ring warm कहते है तो ऐसे जो fungal के करन होने वाले जो ring warm वगेरा है उसको भी आसन इसे treat किया जा सकता है by using the Clotrimazole और फिर जो बात आती है athletes foods and jaw keach की कि इस टाइप के जो athletes fits के अंदर जो आपके fingers वगेरा होते है feet वगेरा के तो वहापे इस टाइप का जो fungal infections develop होता है उसको भी treat करने के लिए Clotrimazole का powder cream वगेरा जो है वो use किया जाते है तो यह हुए उसके basic use तो समझते हैं सभी को detail में तो सबसे पहले समझे कि it is particularly favored for vaginitis because of a long lasting residual effect after once a daily application तो यह जो Clotrimazole का समझे कि आप vaginal tablet यूज़ करते हैं कि जिसकी strength है 100 mg उसी तरह से यह जो Clindamycin and Clotrimazole के जो vaginal suppositories होते हैं तो उसको भी OD once a day दिन में एक ही बार जो है वो use किया हो जाता है और उसका जो usually जो course रहता है 6-7 दिन का रहता है कि 6-7 दिन तक आप जो है वो use कर दे तो vaginitis मतलब कि जो यह वाला portion देखे कि जो normal vagin नहे और autovic vaginitis के अंदर वहाँ पर क्या होती है? सूजन होती है inflammation जो होता है यह yeast infection के करण तो इसके करण का होता है कि कई बार वहाँ पर आपको white discharge जैसा देखने को मिलता है even itching होती है वहाँ पर racist जैसा हो जाता है और सूजन हो जाती है तो उसको treat करने के लिए clotri mazol के जो vaginal tablet जो है वह directly use किया जाता है और उसको जो है वह आपको दिन में या फिर रात को जो है वह आप insert कर सकते है vaginal के अंदर and Delhi में एक ही once a Delhi application के दिन में एक ही बार उसको use करना है इसलिए देखो यह जो tablet का जो container है उसके अंदर भी packing के अंदर total 6 tablets दियो है तो usually 6 दिन या 7 दिन तक का यह course रहता है कि जिससे आपका यह जो fungal infection जो है vaginal infection है वो आसानी से treat हो जाता है तो usually 6 ही use किया जाता है कि जो tablet आती है 6 into 1 is equal to 6 days तक जो है वह आप उसको use करते तो यह खास याद रखे 6-7 दिन का यह course रहता है और उससे completely जो है वो क्योर हो जाता है उसी तरह से समझो कि आप यह suppositories भी use करते तो one strip के अंदर 3 suppositories दी है तो अगर आप समझो कि total 2 strips लेते है तो उसमें भी आपको 6 जितनी suppositories जो है वो मिल जाएगी तो यह बात होई वज़ाइनेटिस के जो inflammation हो जाता है सूजन हो जाता है वज़ाइनल infection कह सकते हैं वन टाइप का फिर बात आते हैं oral thrust की तो oral thrust मतलब की oropharyngeal candidiasis कि यह आप देखो इस type का यह जो आप oral cavity के अंदर देख रहे हैं कि आप उपर की आप देखो या फिर आपके tongue के portion में तो इस type के जो oral thrust जो है वो develop हो जाते हैं तो यह oral thrust को treat करने के लिए clotrimazol के यह cheevable tablet कि जिसको login जिस या फिर cheevable tablets जो है वो कहा जाता है कि जिसको सिर्फ आपको oral cavity में रखके चबा नहीं होता है कि जैसे कोई आप toffee वागरा खाते है जैसे मैंने अभी previously भी आपको बताया कि जब oral cavity related कोई ऐसे problems होते है infections कि जो fungal infection है तो उसको treat करने के लिए कि oropharyngeal candidiasis के अंदर 10 mg का यह trache use किया जाता है of clotrimazole and is allowed to dissolve in mouth 3-4 times a day कि दिन में 3-4 times कि यह जो tablets दिये है यह आपे कि जिसको logenges वगरा कहा जाता है तो वो 3-4 बार even उसके lotion form भी कई बार बनाए जाते है gel भी होती है is applied and swirled in the mouth for a long as possible कि जितना possible हो सके उसको आप अपने oral cavity के अंदर जो हो रखे उसको swallow नहीं करना है आपको वो खास दियान रखे तो यह एक काफी effective साबित होता है कि जब आपको इस type का infection होता है आपके oral cavity के अंदर की जिसको कहा जाता है oropharyngeal candidiasis कि एक type के जो oral thrust develop हो जाते है और उसके लिए 10 mg का यह ट्रॉचे काफी effective साबित होता है तो यह हो गया clotri muscle का use oral cavity के लिए जैसे vaginal cavity में यूज हुआ as a vaginal suppository cream as well as tablet के form में उसके जो clotri muscle के जो logen जैसे achievable tablets वगेरा है traches वगेरा जो होते है वो आप oral cavity के लिए यूज करते है उसी तरह से जो उसके creams वगेरा आती है कि clotri muscle का यह जो आप cream देखो उसी तरह से उसके tablets तो उसकी जो effectiveness कितनी है तो it is effective in the topical treatment of tinea infections जो कहे जाते है like ringworms कि जब किसी को ringworms वगेरा होते है तो उसके लिए उसकी effectiveness है 60-100% cure rates are reported within 2-4 weeks तो minimum 2 और maximum 4 weeks तक आपको ये cream जो है वो apply करनी होती कि समझे कि आपको ringworm हुआ है तो minimum 2 weeks या फिर maximum 4 weeks के अंदर ये जो है वो cure हो जाता है application ओने twice a daily as per the schedule कि दिन में 2 बार जो है वो आपको at least लगाना होता है कि जब आपको ringworm होता है कि जब पिसन को ringworm का problem है तूसवग इसके ये जो cream वगेरा होती है या फिर जो powder है वो दिन में 2 बार जो है वाप अच्छे से लगाए 2-4 weeks तक तो 60 से लेकर 100% जितना cure rate जो है वापको मिलता है मतलब कि से और अच्छे से cure हो जाता है 2 week या फिर जदे ज़्यादा 4 week के अंदर फिर जो athletes food है automycosis and oral cutaneous और vaginal candidiasis have responded in 80% cases कि जो cure rate है greater than 80% जितने cases के अंदर success rate आपको मिलता है कि जो athletes food के पेशंट है vaginal candidiasis है oral thrust वगेरा के हैं तो ये काफ़ एफेक्टिवनेस साहबीत होती कि on and average 80% जितने एफेक्टिवनेस रहती है clotri mazol की athletes food वगेरा के अंदर vaginal candidiasis के अंदर जब की ringworm के अंदर 60 से लेकर 100% फिर it is also effective in skin infection caused by corinobacteria but like most topical antifungal has a poor efficacy in tinea capitis and tinea unguium कि जो nails के अंदर जो infection होता है fungal infection scalp में होता है उसके अंदर ये इतनी effective साबित नहीं है but it is also effective in skin infections goes by corinobacteria कि corinobacteria के कारण जो होने वाला skin infection इसी के कारण जो हमने close-up powder का जो देखा था तो वो antibacterial के तो और पर भी काम करता है कि जब आपको corinobacteria के कारण कोई skin infection हुआ है but like most topical antifungal has a poor efficacy in tinea capitis कि जब tinea capitis होता है और tinea capitis usually जो एक टाइब का fungal infection होता है आपके scalp के अंदर और आपके nails के अंदर तो उसके अंदर ये जो है वो effective नहीं रहता but जो corinobacteria के कारण होने वाले skin infection के अंदर ये काफी effective है Clotrimazole is well tolerated by most patient local irritation with stinging and burning sensation occurs in some patient no systemic toxicity is seen after the topical use जब आप उसको topically use करते हैं तो कोई भी systemic toxicity जो है वो देखने को नहीं मिलती है तो no systemic toxicity तो ये उसका सबसे बड़ा benefit है और effectiveness कह सकते कि जब कोई person उसको topically use करता है as a cream या फिर powder तो उसके बहुत कम आपको side effects देखने को मिलते हैं या फिर there is no any systemic toxicity after using this as a topically तो ये खाफी important है पिर जब minor irritation या burning sensation होती कि जब आप उसको oral cavity या फिर vazenal cavity वगिरा में use करते हैं तो clotrimazole का use जान लेते हैं during the pregnancy तो topically clotrimazole is a categorized as a pregnancy category B drug pregnancy category के जो अलग-अलग होते हैं उसमें pregnancy category B में आता है ये clotrimazole तो ये खास याद रखे कि category B drug है ये कि जब आप उसको topically या फिर vazenal administered करते हैं तो small amount of clotrimazole जो है वो absorb होता है systematically and however topical clotrimazole is still considered safe to use to treat the yeast infection in pregnant woman कि pregnancy के दौरान समझो कि आपको yeast infection होता है तो उस वाक्त ये medication जो है वो safe कही जाती है it is considered to be safe to use to treat the yeast infection in pregnant woman and is a safer alternative to other antifungal कि दूसरे जो antifungal agent से उनके compare में सबसे safe alternative medication है ये clotrimazole so pregnancy के दौरान ये safe होती है कि जब आप उसको topical end जो vaginal infection समझो कि आपको होता है तो उसको treat करने के लिए उसको use कर सकते है फिर उसकी समझते है mechanism of action तो clotrimazole exudits action primarily by damaging the permeability barrier in the fungal cytoplasmic membrane तो एकदम simple mechanism है तो ये medication क्या करती है सबसे पहले ये जो fungal का cell membrane जो होता है उसका जो cytoplasmic membrane होता है उसको क्या करता है damage करता है तो ये damage करता है कैसे तो कोई भी fungal होती है तो उसको उसकी जो cell membrane होती है उसके develop करने के लिए जरूरी होता है ये ergosterol तो यहाँ पर देखे ये डायग्राम के अंदर कि जो ergosterol है ये समझो कि अच्छे से form होता है तो कोई भी fungal उसका cell membrane जो है वो अच्छे से बना सकेगी तो सबसे पहले जरूरत पढ़ती है squilin की squilin आगे convert होता है तो ये पूरा sequence होता है तो squilin squilin में से lenosterol फिर ergosterol और ergosterol को यूज़ करके ये fourth number में develop हो गई अच्छे से fungal की cell membrane तो one से दो जो होता है step कि like squilin में से lenosterol बनने में help करता है squilino epoxidase enzyme उसी तरह से lenosterol से ergosterol बनने में help करता है lenosterol 14 alpha d-methylase enzyme अब ये जो हमारे medications है जैसे कि ketoconazol है fluconazol है and clotrimazol कि ये जो आज की हमारी medication है तो ये क्या करती है inhibit करती है ये action कि जो lenosterol 14 alpha d-methylase जो enzyme है उसकी activity को कर देगा inhibit जिसके करन अब क्या होता है कि clotrimazol देरबा inhibit biosynthesis of ergosterol in a concentration depending manner through the inhibition of demethylation of 14 alpha lanosterol कि ये क्या करता है इसको completely inhibit कर देता है इसकी activity अगर ये enzyme नहीं मिलेगा तो lanosterol से ergosterol का formation नहीं होगा तो squilin से बले lanosterol बनता है उससे आमें कोई problem नहीं है बट lanosterol से आगे ergosterol का formation जो है वो completely inhibit होना चाहिए कि जिससे करन ergosterol का biosynthesis नहीं होगा तो आगे fungal का cell membrane भी develop नहीं होगा जिसके करन ये कौन से टाइब की action देगा तो fungicidal कि जब कोई भी fungal जो है उसका ये cell membrane नहीं बनता तो अगर उसकी जो ये cell membrane completely damage हो जाती है तो वो cell जो है वो completely destroy हो जाता है damage होता है इस तरह से ये अपनी anti-fungal activity देती है ये clotrimazol drug तो काफी simple mechanism है एक ही concept आपको याद रखना है कि जो ये lanosterol 14-alpha-d-methylase है उसकी activity को inhibit करना ये activity inhibit हो जाए तो ergosterol नहीं बनेगा और ergosterol नहीं बनेगा तो fungal का cell membrane develop नहीं होगा because fungal के cell membrane develop होने में सबसे important role है ये ergosterol का तो ergosterol का biosynthesis ही inhibit कर देता है ये clotrimazol तो ये simple mechanism उसका याद रखे अब उसके side effects जान लेते तो जब overdose हो जाता है excessive use हो जाता है clotrimazol का तो उसके करन जो side effects जो develop होते है S for side and E for effect तो सबसे पहले होने वाले side effect है nausea and vomiting कि ये जो persons को nausea जैसा फिल हो रहा है जी मचलता है और फिर vomiting हो जाती है कुछ cases के अंदर excessive use के करन persons को diarrhea भी होते है फिर कई बार excessive use के करन skin related side effects होते हैं जैसे कि rashes होना highs वगेरा होना blisters develop होना burning होना, itching peeling, redness and swelling होना आपके skin के उपर तो जितना उसको prescribe किया है इतना यूज़ करे because जो एंटिबाइटिक और साथ में Rx लिखा है मतलब कि prescription based medication है तो self medication ना करे proper उसको prescribe होना में कि आपके जो healthcare provider कितने prescribe करते हैं, कितने दीन तक लेना है तो proper supervision के साथ ही ये clotra imazol antifungal antibiotic को use करना जाहे कि जिससे ये जो side effects जो है वाब, जो है वो eliminate कर सकते हैं फिर clotra indications के बाद करें तो कब उसको use नहीं करना है तो कई बार ऐसे टाइप का आपको vaginal infection देखने को मिलता है कि जिसके अंदर symptoms ऐसे होते है जिससे कि abdominal pain होता है fever होता है 100 degree या फिर उससे ज़्यादा and foul swelling vaginal discharge तो ये तिन symptoms जब आपको होते हैं तो आप क्या करते हैं self medication कर लेते हैं और कई बार clotra imazol का ये cream लगया देते हैं या फिर clotra imazol के vaginal tablet use कर लेते हैं तो ये जो है वो completely गलत है तो female should not be self treat with intra vaginal clotra imazol product if the following sign and symptoms are present क्या भी जो मैंने ये तीन symptoms बताएं ये तीन symptoms से तो आप गलती से भी ये clotra imazol जो है वो use ना करें क्यों use ना करें बिकाज इससे ये condition जो है और ज्यादा खराब हो सकती है बिकाज ये जो तीन symptoms से कि जब आपको abdominal pain भी है fever भी है और foul smelling foul smelling होती है vaginal discharge से तो ये कहा जाता है दूसरे टाइप के vaginal infection as well as जो pelvic inflammation होता है pelvic inflammatory जो disease कहा जाता है PID तो ये उसके symptom होती है और PID का जो treatment है वो अलग से होता है तो उस वक्त ये clotra imazol की ना ही effectiveness होती है और या भी कोई असरदार साबित होता है उससे फिर और ज़्यदा खराब होता है ये condition तो कभी भी self medication ना करें अच्छे से diagnosis के बाद ही clotra imazol use करना चाहिए विकार समझे कि आपने गलती से ये clotra imazol ले लिया तो और ज़्यदा complications वगरा हो सकते तो जरूरी है कि अच्छे से symptoms वगरा देखे कि abdominal pain है fever है साथ हो साथ जो smell आती है vaginal discharge में से तो उस वक्त clotra imazol जो है वो आपको use नहीं करें should not self treat with intra vaginal clotra imazol तो ये खास ध्यान रखें कि ऐसे जब symptoms हो तो उस वक्त clotra imazol को use ना करें उससे आपकी condition और खराब हो सकती है so एक और confusion है थी don't confuse with cotra imazol कई बार जो हम देखते हैं कि prescription error के अंदर जो reading के दौरान जो clotra imazol and cotra imazol के बीच में कई बार confusion होता है तो जो cotra imazol है वो antibacterial drug है कि जो sulfamethoxazol and trimethoprim का combination है so don't confuse with clotra imazol के कई बार ऐसे prescriptions भी होते हैं कि जिसके अंदर clotra imazol है तो उसके बजाए गलती से cotra imazol use कर लिया जाता है या फिर cotra imazol की जगा clotra imazol तो दोनों का अच्छे से spelling आपको देखना चाहिए कि clotra imazol और इसका जो spelling है उसमें काफी difference तो नहीं है बट similar spelling है तो अच्छे से जब prescription होता है वो जब read किया जाता है तो ही ये error जो है वो आप eliminate कर सकते कि जो co फिर यहाँ पे भी try है and zol यहाँ पे भी है तो ये खास दियान रखना है कि don't confuse with clotra imazol and cotra imazol because एक antifungal है और दुसरा antibacterial medication है तो इट कंसिस्ट आप one part of trimethopramine five part of sulfamethokzazole smx tmp5 zem 1 रहता है कि जो हमने detail में सिखा था ये tmp and smx के बारे में तो ये खास दियान रखने कि आपको confuse नहीं होना है cotra imazol के साथ तो दोनों completely अलग-अलग medication है clotra imazol जो antifungal है जबकि cotra imazol जो है वो antibacterial है तो इता special lecture about the clotra imazol drug join कर सकते है whatsapp groups 9426180836 access करे study material test series video lecture farm और ox के आप उपर so good luck and all the best